कूच पिहार जीले के सुनीती इलाके में दीपावली की रात पटाखा फोड़ने के दौरांसर में चोट लगने से एक व्यक्ति की मौत हो गई मृतक का नाम अनिर्बान घोश, 36, है माबाप का इकलोता सहारा और एक बेटी के पिता घोश पेशे से दवावेवस आई थे दीपावली की रात अपनी दुकान के बाहर शगुन के और पर एक पटाखा फोड़ने के दौरान उनके साथ यह मरमांतिक घटना घटी सूतरों के अनुसार दीपावली की शाम अपनी दौावावार डुकान में करमचारियों के साथ लक्ष्मी पूजन करने के बाद वेद दुकान के बाहर एक तुबड़ी जला रहे थे प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार तुबडी को जलाने के बाद वहां से दूर जा ही रहा था कि उससे पहले ही तुबडी फट गया तुबडी के इतने समी फटने की वज़े से मृतक घटना स्थल पर ही अचेत होकर गिर पढ़ा उनके कर्मचारियों ने ततपरता के साथ उन्हें नजदी की अस्पताल में भरती कराया अस्पताल में डॉक्टरों ने बताया की मृतक के सर पर चोट लगने की वज़े से वे बेहोश हो गए थे अस्पताल में उन्हें प्रात्मिक उपचार दिये जाने के बाद छोड़ दिया अस्पताल से छुटी मिलते ही अनिर्बान के सहकर्मी उन्हें फिर से दुकान ले गए और उनके परिजनों को घटा की जानकारी दी पारिवारिक सूत्रों के अनुसार सूचना मिलते ही जब वे दुकान पर पहुंचे तो उन्होंने पीडित को स्वस्थ पाया वे थोड़े डरे हुए जरूर थे अस्पताल से लोटने के तीन घंटे बाद वे अचानक फिर से बेहोश हो गए उनके परिजनों ने उन्हें नजदी की निजी अस्पताल में भरती कराया जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोशित कर दिया डॉक्टरों के अनुसार अनिर्बान की मौत दिल का दोरा पढ़ने से हुई है उनके अनुसार बेहोशी के दोरान उन्हें दोरा पड़ा था उसी के कारण उनकी मौत हुई है गौर तलब है कि गटना के बाद स्थानिय पुलिस ने मृतक के शव को बरामत कर पोस्ट मौर्टम के लिए भेज दिया है मौतका सही कारण पता करने के लिए पुलिस व परिवार दोनों ही पोस्ट मौर्टम रिपोर्ट आने का इंतजार कर रहे है गौर तलब है कि एक और दीपावली के मौके पर जहां हर घर में दियों से रोशनी फैलाई जा रही थी वहीं घोश परिवार में रोशनी फिलाने वाला चिराग हमेशा के लिए बुझ गया जिस घर में हफते भर से दीपावली मनाने की धुम थी उस घर में दीपावली की राच से ही मातम पसर गया है